Hi everyone, you all are watching Doctor's Talk और निसंतान दंपतियों के लिए एक उम्मीद की किरण लेकर आता है हमारा खास शो डॉक्टर्स टॉक। आज इस बारे में बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं Neelkanth IVF से स्पेशलिस्ट डॉक्टर आशीष सूद। डॉक्टर सूद, जो कपल्स आईवीएफ करवाने का प्लान कर रहे हैं, एक अच्छे सेंटर की तलाश कर रहे हैं, उनके लिए आपका क्या एडवाइस है?
जिस ivf center पे वो अपना इलाज कराने का प्लान करते हैं तो वहाँ जाके उनको डॉक्टर से ये सवाल डायरेक्ट करना चाहिए कि आपका जो सेंटर है उसमें आज तक आपने कितने आईवीएफ किए हैं और जिनके आईवीएफ किए उसमें कितने परसेंट जो कपल्स हैं उनको रिज़ल्ट मिला है, उनको फ़ायदा मिला है। उनको पूछना चाहिए कि आपकी जो एम्ब्रोलॉजी लैब है उसमें ऑनगोइंग आईवीएफ होता है कि आपके यहाँ पे बैच आईवीएफ होता है, सक्सेस रेट्स क्या हैं। और एक और जो इम्पोर्टेंट चीज़ है, आपको उस सेंटर का चयन करना चाहिए जहाँ पे कि आईवीएफ के बाद भी आपको डिलीवरी तक, जब तक आपका बेबी नहीं हो जाता तब तक की देखभाल की जिम्मेदारी डॉक्टर अपने कंधे पे ले। आईवीएफ pregnancy प्रेशियस pregnancy होती है और उसमें आगे जाके कॉम्प्लिकेशंस होने की पॉसिबिलिटी नॉर्मल से ज़्यादा होती है। और उस समय अगर आपके डॉक्टर आपके साथ नहीं है और आप किसी दूसरे डॉक्टर को दिखा रहे हैं तो उस समय हेल्दी बेबी मिलने की संभावना कम हो जाती है।
डॉक्टर सूद, मैं जानना चाहूंगी कि आईवीएफ में एम्ब्रियोलॉजी लैब का क्या रोल होता है?
एम्ब्रोलॉजी लैब एक किसी भी सक्सेसफुल ivf center की बैकबोन होती है। उसकी क्या क्वालिटी है, उसमें क्वालिटी ऑफ इक्विपमेंट क्या है, आपके पास इंक्यूबेटर्स किस तरह के हैं, उसके अंदर का एनवायरनमेंट कैसा है, उसके अंदर की हवा कैसी है, उसके अंदर कोई केमिकल वगैरह तो नहीं हवा में है, ये सब चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती है। अगर वो सब कुछ नॉर्मल नहीं होगा तो in vitro fertilization, जो शरीर से बाहर भ्रूण का विकास हम कर रहे हैं, वो फेल हो जाएगा या वो भ्रूण बन भी जाएंगे तो उससे आगे सक्सेसफुल pregnancy नहीं होगी।
infertility से जुड़ा कोई भी सवाल अगर आप करना चाहते हैं तो आप इन नंबर्स पे कॉल कर सकते हैं जो आपकी टीवी स्क्रीन पर हैं।